Hello friends, welcome to my YouTube channel pregnancy knowledge help. Friends, आज हम इस video में जानेंगे कि जब कोई महिला गर्भवती होती है तो गर्भवती होने के होने के बाद क्या महिलाएं शिव जी की पूजा कर सकती हैं या किसी अन्य देवी देवताओं की पूजा कर सकती हैं या शिवलिंग को स्पर्श कर सकती हैं या शिवाभिषेक कर सकती हैं। इन सभी सवालों के जवाब आज हम इस video के माध्यम से बताएंगे, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान कई महिलाओं के मन में यह विचार रहता है और यह सवाल काफ़ी महिलाओं के मन में भी चलता रहता है। फ्रेंड्स, शास्त्रों के तथ्य प्रमाणों के माध्यम से आज हम का आज हम आपको बताएंगे कि गर्भवती महिला को गर्भावस्था के समय भगवान शंकर या देवी देवताओं का स्पर्श करना है करना चाहिए या नहीं। जो कई प्रकार के देवी देव प्रजनन कार्य हैं वो गर्भवती महिला कर सकती है या नहीं। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि जब कोई महिला गर्भवती होती है तो गर्भावस्था में जब वह पांचवा महीना कंप्लीट कर लेती है और छठवें महीने में प्रवेश करती है तो वह देव आदि कार्य, देव स्पर्श आदि कार्य नहीं, उसे नहीं करना चाहिए, यह उसके लिए वर्जित होता है। फ्रेंड्स, हर महिला और हर व्यक्ति का पूरा अधिकार है कि वह पूजा करे, हर देवी देवताओं पर पूरा अधिकार है। लेकिन फ्रेंड्स, कुछ शास्त्रों की मर्यादा भी है। तो आपको बता दें कि ऐसा हम नहीं कहते, ऐसा शास्त्रों में लिखा है, कुछ शास्त्रों की मर्यादा भी है। कारण क्या है आज हम इस आपको इस video में बताएंगे। जैसे कि स्त्री जब पांचवा महीना कंप्लीट कर लेती है और छठवें महीने में उसकी शुरुआत होती है तो गर्भवती महिला मानसिक और शारीरिक रूप से इतनी शुद्धता में नहीं रह रह पाती कि वो देव आदि कार्य या देव स्पर्श कार्यों को कर सके, क्योंकि पूजा में शुद्धता और पवित्रता होना बहुत ही ज़रूरी होता है। इसलिए हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि पांचवा महीना जब गर्भवती महिला कंप्लीट कर लेती है और छठवें महीने की उस शुरुआत होती है तो उसे देव स्पर्श नहीं करना चाहिए, जैसे शालिग्राम का स्पर्श, शिवलिंग का स्पर्श या देवी देवताओं का स्पर्श मूर्ति रूप में नहीं करना चाहिए। फ्रेंड्स, शास्त्रों के अनुसार जब कोई महिला छठवें महीने में प्रत्येक गर्भवती महिला को होम आदि कार्य, यात्रा का कार्य, देव स्पर्श आदि नहीं करना चाहिए, ना ही उन्हें छठवें महीने से लेकर कोई भी यात्रा नहीं करनी चाहिए। यह कार्य गर्भवती महिला को यह कार्य गर्भवती महिला के लिए छठवें महीने से वर्जित बताए गए हैं। इसलिए आपको छठवें महीने से काफ़ी सावधानियां बरतने की ज़रूरत होती है।
फ्रेंड्स, गर्भवती महिला को कोई गर्भ दोष ना लग जाए, इसलिए उन्हें गर्भावस्था के दौरान बहुत ही सावधानियां बरतने की ज़रूरत होती है। इसलिए आपको हर एक काम बहुत ही सोच समझ के करना चाहिए और बहुत ही ध्यानपूर्वक रखना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार छठवें महीने से गर्भवती महिला को होम आदि जगनादि कार्यों से दूर रहना चाहिए। लेकिन दोस्तों, इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि आप भगवान शंकर की पूजा नहीं कर सकती। बस आप छठवें महीने से देव स्पर्श या आप जल अभिषेक नहीं कर नहीं कर सकती, क्योंकि ऐसा शास्त्रों में लिखा है और यह उनके लिए वर्जित बताया गया है। अगर आप अगर आप जल अभिषेक करना चाहती हैं तो आप अपने फैमिली मेम्बर या अपने हस्बैंड से जल अभिषेक करा सकती हैं और वहाँ बैठकर पूजा का लाभ भी ले सकती हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी कुछ जानकारी। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा और और हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.